जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कक्षा दस में सत्तर में सत्तर कैसे लाएं। पंचानवे प्लस हिंदी में टॉपर इसी प्रकार से पढ़कर पंचानवे प्लस या नब्बे प्लस लाते हैं। इसी को पढ़कर मैं जितना बताऊंगा आपको इतना ही याद करना है, इससे अलग कुछ भी नहीं याद करना है। और जो आप लोग केवल एक ही महीने में, एक ही महीना नहीं लगेगा, ताकि जल्दी से जितना जल्दी आप लोग पढ़ेंगे उतना ही जल्दी याद कर जाएंगे। उतना ही बताऊंगा जितना आप लोगों को याद करना है, जितना पेपर में पूछा जाता है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको jivanparichay याद करना है लेखक के, जिसमें से जयशंकर प्रसाद के याद करना है और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्हीं दोनों के आपको jivanparichay याद करना है। सबसे पहले jivanparichay लेखक के जयशंकर प्रसाद और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन दोनों को याद करेंगे। इनमें से किसी ना किसी एक में फंस जाएगा, एक ना एक का फंस जाएगा, जैसे जयशंकर प्रसाद का आ गया या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। इसके लिए तीन अंक निर्धारित हैं, ये आपके पक्के हो गए, दोनों याद करना है। इनमें से किसी ना किसी में एक लेखक का jivanparichay आ ही आ जाएगा। और अगला देखते हैं, अगला आपको क्या याद करना है, कवि का jivanparichay आपको याद करना है। इनमें आपको तीन याद करने हैं, कौन कौन से, सूरदास का और तुलसीदास का। मैंने ये सभी अच्छी तरीके से देखकर विद्या और तथा टेनियर की और किताबों से देखकर मैंने ये सभी एक ऐसा बनाया हुआ हूँ आप लोग, जिससे आपके पूरे पूरे नंबर मिलेंगे। और अगला है बिहारी लाल का jivanparichay। इन कवि के jivanparichay तीनों को याद करना है अच्छी तरीके से, इसके लिए भी तीन अंक निर्धारित हैं, इनसे अलग कुछ भी नहीं याद करना है। दो लेखक के jivanparichay और दो कवि के jivanparichay, क्योंकि मैं इसलिए इनको पहले बता रहा हूँ याद करने के लिए, क्योंकि ये सरल होते हैं, ये पूछे ही पूछे जाते हैं, हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। और अगला है आपको का या क्या याद करना है, रस छंद अलंकार याद करना है। इसमें से आपको हास्य रस की परिभाषा उदाहरण याद करने हैं, करुण रस की परिभाषा तथा उदाहरण याद करना है, और छंद में सोरठा छंद पढ़ना है, याद करना है, और इसकी उदाहरण और रोला को भी याद करना है। और अलंकार में रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, दोनों अलंकारों की परिभाषा और उदाहरण याद करना है। इसके लिए छः अंक निर्धारित हैं। अच्छी तरीके से पढ़ें, इससे अलग कुछ नहीं पूछा जाएगा। मैं जितना बता रहा हूँ आप लोग उतना ही याद करें। और अगला है आपको क्या याद करना है, उपसर्ग प्रत्यय। उप, उपसर्ग प्रत्यय में बीस बीस उपसर्ग प्रत्यय, इसके लिए मैं आप लोगों को वीडियो बना दूंगा कैसे याद करें, इसके लिए वीडियो बना दूंगा, आप लोग कमेंट में बताइएगा। इसके लिए पाँच अंक निर्धारित हैं, तीन नंबर का उपसर्ग पूछे जाते हैं, दो नंबर के प्रत्यय। ये बहुत ही सरल है, आप लोग केवल एक बार हमारा वीडियो देख लेंगे, जो कमेंट में बताएंगे तो मैं वीडियो इस पर बना दूंगा।
किस प्रकार से उपसर्ग और प्रत्यय कैसे याद करें या कैसे पहचानें, कैसे लिखें। और अगला है आपको क्या याद करना है, इसके लिए भी छः पाँच अंक निर्धारित हैं। और अगला है आपको क्या याद करना है, तत्सम तद्भव और समास, समास और तत्सम और तद्भव। इसमें समास में द्विगु और द्वंद्व याद करने हैं। इसमें समास विग्रह पूछा जाता है और समास का नाम, ये दोनों ही याद करने हैं, द्विगु समास द्वंद्व समास। इस पर हमारी वीडियो बनी हुई है, class 10th में जाके आप लोग देख सकते हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है। और तत्सम तद्भव इनको याद नहीं, इसको भी याद करना है। आप लोग केवल बी बीस याद कर लें, तत्सम तद्भव इनमें से भी किसी ना किसी ने फंस जाएगा। इसके लिए आपको इसके लिए चार अंक निर्धारित हैं। अगला है आपको क्या याद करना है, अगला है पर्यायवाची और संधि। पर्यायवाची याद करना है और संधि। पर्यायवाची में बीस केवल मैं बताऊंगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वो जल्द ही वीडियो आ जाएगा। पर्यायवाची यहाँ पर सॉरी गलत हो गया है। और संधि याद करना, संधि में यण संधि केवल आती है जिसका संधि विच्छेद करना होता है। ये चार अंक दोनों के लिए निर्धारित हैं, पर्यायवाची और संधि के लिए। इनको आपको याद करना है। यण संधि केवल याद करना है, संधि विच्छेद करने को आता है, दो नंबर के लिए होती है संधि, और पर्यायवाची दो नंबर के पूछे जाते हैं। और अगला है श्लोक। श्लोक ये दो नंबर का पूछा जाता है। मैंने इस पर भी वीडियो बनाया हुआ है, किस प्रकार से श्लोक याद करें और कौन से याद करें, कौन से सरल होते हैं, दो ही याद करने होते हैं। मैंने वीडियो बना दिया हूँ, आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए जाके। ये दो नंबर इसके लिए निर्धारित हैं, ये पक्के हो जाएंगे, दो मिनट में ही आप लोग याद कर लेंगे। और अगला है Gadyansh पाठ। Gadyansh पाठ जो गद्य कहानी नुमा पाठ होते हैं, पहले में जो मित्रता नामक पाठ आपको पढ़ना है केवल, और ममता नामक पाठ पढ़ना है, जिसमें मित्रता के लेखक हैं रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद ममता के हैं। इनको ही आपको याद करना है, जिससे आपको छः नंबर मिल जाएंगे। इसमें Gadyansh में पूछा जाएगा कि संदर्भ कैसे लिखें और संदर्भ प्रसंग और उसकी व्याख्या कैसे करें, इस प्रकार से। तो आपको दोनों ही पाठ पढ़ने अच्छी तरीके से पढ़ लें, रिवीजन कर लें। जो पढ़ा है तो अच्छी बात, नहीं पढ़े तो आप लोग रिवीजन कर लें, इससे पता चल जाएगा कि हाँ ये छः नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। और पद्यांश में आपको पाठ पढ़ना है पद सूरदास का, और धनुष भंग आपको पढ़ना है, और भक्ति आपको पढ़नी है। ये तीनों आपको पढ़ने हैं अच्छी तरीके से पद्यांश में। इसके लिए भी छः अंक निर्धारित हैं। इसमें भी संदर्भ प्रसंग व्याख्या करने को कहता है, दो दो नंबर के आते हैं, छः नंबर पक्के हो जाएंगे। ये तीनों ही पाठ आपको पढ़ने हैं, ज़्यादा पाठ नहीं पढ़ने हैं। इन्हें में से आपको किसी ना किसी पैराग्राफ का पूछ दिया जाएगा। अच्छी तरीके से पढ़ना है, पद पाठ धनुष भंग में और भक्ति भाव भक्ति में पढ़ना, ये तीनों लेसन आपको पढ़ने हैं अच्छी तरीके से। और अगला है संस्कृत में अनुवाद, संस्कृत में अनुवाद में वाराणसी पढ़ना है और भारतीय संस्कृत पढ़ना है। पाठ केवल दो ही और कोई नहीं पढ़ना है। इन्हीं में से आपको पैराग्राफ पूछ लिया जाएगा। ये चार नंबर के लिए पूछा जाता है कि संदर्भ संदर्भ आपको लिखना होता है संस्कृत में और उसका अनुवाद करना होता है। पैराग्राफ दिया रहेगा, उसको आपको याद करना है। इसके लिए चार अंक निर्धारित हैं। वाराणसी पढ़ना है, भारतीय संस्कृत और कोई नहीं पढ़ना है। और अगला है आपको क्या याद करना है, शब्द रूप और धातु रूप। शब्द रूप में, शब्द में, विभक्ति में फल याद करना है। फलम फले फलस्य फले फलानाम, ये याद करना है। मधु मधु, ये मधु मधुन मधुन, ये वाले आपको पढ़ने हैं, ये दोनों पढ़ने हैं। इनमें से आपको पूछ लिया जाएगा कि ये कौन सी विभक्ति है और कौन सा वचन है। अब पठ धातु में आपको पठ धातु केवल पढ़ना है और कोई भी धातु नहीं पढ़ना है। पठ धातु याद करना है, ये आपको याद ही याद करना होगा। इसके लिए चार अंक निर्धारित हैं, इसको अच्छी तरीके से पढ़ लें। और अगला है टॉप फाइव निबंध। इसका मैं वीडियो, स्पेशल वीडियो बना चुका हूँ। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग वहाँ पर जाके देख सकते हैं या प्लेलिस्ट बनी हुई है देख सकते हैं। अच्छी तरीके से बताया हूँ कौन से पांच निबंध आपको याद करने हैं, अच्छी तरीके से बताया हूँ। पांच निबंध याद करना, उन्हीं में से आपको पूछ लिया जाएगा। इसके लिए छः अंक निर्धारित हैं। और अगला है खंड काव्य। खंड काव्य में पहला है मुक्तिदूत, अग्रपूजा, ज्योति जौहर, मेवाड़ मुकुट, जयसुभाष, मातृभूमि के लिए और कर्ण और कर्मवीर तुमुल। ये अपने अपने जिला पर आधारित खंड काव्य होते हैं। इसके लिए तीन अंक निर्धारित हैं। अपने स्कूल में टीचर से पूछ लीजिए या विद्या में भी दिया रहता है कि कौन कौन से ज़िले में कौन कौन सा पूछा जाता है। इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ। जय सुभाष वाले खंडकाव्य के कैसे लिखा जाता है, इसका चरित्र चित्रण आप लोग देख सकते हैं। वीडियो बनी हुई है, प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए जाके। इसके लिए तीन अंक निर्धारित हैं। और अगला है हिंदी गद्य पद्य साहित्य। इसके लिए आपको दस नंबर मिलते हैं। इसमें मैं स्पेशल वीडियो बना दूंगा, इसके लिए जल्दी ही आ जाएगी वीडियो। हिंदी गद्य और पद्य में इसमें पूछा जाएगा कि दो दो नंबर के पूछे जाते हैं कि रीतकाल की प्रवृत्तियां लिखी हैं या रीतकाल की विशेषताएं लिखी हैं या मित्रता नामक पाठ के लेखक कौन है, या पूछेगा कि क्या लिखूं, ये किसकी रचना है, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके लिए दस अंक निर्धारित होते हैं। इनको आपको याद करना है या मैं इसके लिए वीडियो बना दूंगा कि कौन कौन से आपको याद करना है। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में बताएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी प्रकार की पढ़ाई होती रहती है। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते अगले वीडियो में।